So hi guys, what's up and welcome back to Gravity Circle, welcome back to GC 3.0। And in the previous lecture हम लोगों ने Solutions नाम का चैप्टर कंप्लीट कर लिया था। एक जल्दी से अपडेट दे देता हूँ, हम लोगों ने मिलकर डिसाइड किया है कि NCERT के सॉल्यूशन ज़रूरी हैं, क्योंकि वो बच्चा जो सिर्फ boards के लिए प्रिपेयर कर रहा है उसके लिए NCERT ही सभी कुछ है। तो आप लोगों के लिए मैंने डिसाइड किया कि अगर आप Class 11th के स्टूडेंट हो तो सैटरडे को, और अगर आप class 12th के स्टूडेंट हो तो संडे को हम लोग NCERT solve करेंगे। जैसा आप लोगों ने देखा होगा अभी लेटेस्ट में पिछले संडे को हमारा एक वीडियो आया था जिसमें मैंने Solid States के NCERT के क्वेश्चन सॉल्व कराने शुरू करे थे। सिमिलरली सैटरडे को एक वीडियो आया था जिसमें मैंने आप लोगों को Some Basic Concept Of Chemistry के NCERT के सॉल्यूशंस कराने चालू किए थे। ऐसे करते करते Saturday Sunday Saturday Sunday Saturday Sunday आप लोगों के लिए NCERT solve होती जाएगी। बाकायदा जिस चैप्टर का NCERT solution दूंगा उस वीडियो को उसी की प्लेलिस्ट में डालूंगा। जैसे Solid States अगर मैं सॉल्व करवा रहा हूं तो अगर आप हमारे चैनल पे जाओगे और Solid States GC 3.0 Solid States पे क्लिक करोगे आपको उसके अंदर सारे लेक्चर मिल जाएंगे। सिमिलरली हम लोगों ने अभी एक और चीज़ शुरू करने की कोशिश की है, हर सैटरडे संडे हम लोग शाम को आधे घंटे से 40 मिनट की एक लाइव स्ट्रीम करेंगे जिसमें हम jee और neet के PYQ solve करेंगे। तो सैटरडे संडे हम लोगों ने पूरा question practising, NCERT solution, JEE NEET solutions के लिए रखा है और मंडे से फ्राइडे हम लोग लेक्चर्स अपलोड करेंगे। तो बिना किसी देर करे आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा नया चैप्टर जिसका नाम है electrochemistry. मेरे हिसाब से चैप्टर इजी है लेकिन कॉम्प्लिकेशन ज़रूर क्रिएट करता है, थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट करता है। तो जो मैं पढ़ाता चलूँ प्लीज़ मेरा बच्चा लोग उसको आप लोग आराम से फॉलो करते चलना। मैं कोशिश करूँगा इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में रखने की, जितना सिंपल हो सकेगा उतना सिंपल रखने की मैं कोशिश करूंगा। तो आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं electrochemistry, ठीक है। Now what is electrochemistry? देखो बच्चा लोग क्या होता है, हम इलेक्ट्रिसिटी का इस्तेमाल अगर हमारी chemistry में करें तो वो बेसिकली electrochemistry होता है। बिल्कुल सीधी भाषा में बोला जाए तो बेसिकली आप लोगों ने देखा होगा जैसे आपके घरों में जो इन्वर्टर्स लगे हैं, जब कभी भी आपके घर पे पावर कट होता है, जब कभी भी आपके घर में पावर कट होता है तो क्या होता है, पावर कट होते ही आप लोगों का इन्वर्टर का बैकअप स्टार्ट हो जाता है। इन्वर्टर कनेक्टेड होता है बैटरी से, तो बेसिकली वो जो बैटरी होती है, जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी कट ऑफ होती है, उस बैटरी के अंदर अपने आप कुछ केमिकल रिएक्शंस होना शुरू हो जाती हैं और उस केमिकल रिएक्शंस की वजह से जो एनर्जी डेवलप होती है उस एनर्जी को हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके हमारे घर की बिजली चलाने का काम करते हैं। तो ऐसी केमिकल रिएक्शन जो खुद ब खुद शुरू हो जाए उसको स्पॉन्टेनियस रिएक्शन बोला जाएगा। और electrochemistry चैप्टर के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ रेडॉक्स रिएक्शंस ही देखने को मिलती है, ऐसी केमिकल रिएक्शन जिसमें कि ऑक्सीडेशन और रिडक्शन एक साथ होता है। तो electrochemistry में आपको एक केमिकल रिएक्शन देखने को मिलेगी जिसको बोला जाता है spontaneous redox reactions. Spontaneous redox reaction. जब आपको ये स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन देखने को मिलती है तो क्या होता है, तो आपके लाइक एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो आपकी बैटरीज है ना, बैटरीज कहाँ की बैटरी, इन्वर्टर की बैटरी। इस बैटरी के अंदर क्या होता है, केमिकल रिएक्शन अपने आप होने लगती है। केमिकल रिएक्शन अपने आप होने लगती है, यानी स्पॉन्टेनियस। स्पॉन्टेनियस का मतलब जो अपने आप हो जाए। जब आपका दोस्त आपको थप्पड़ मारता है तो आप स्पॉन्टेनियसली उसको गाली बक देते हो, अपने आप गाली निकल जाती है। तो जब आपको केमिकल रिएक्शन हो रही होती है स्पॉन्टेनियस तरीके से, तो इससे एनर्जी निकल रही होती है। स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन से कैसे निकल रही होती है, एनर्जी। किस प्रकार की energy, no doubt chemical energy होगी वो, नो डाउट वो केमिकल एनर्जी होगी। इस केमिकल एनर्जी को कन्वर्ट किया जाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। काय में कन्वर्ट किया जाता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। और इस इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल हम लोग करते हैं हमारे घरों में पावर सप्लाई करने के लिए। तो जब कभी भी आपको कोई स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन होती हुई दिखाई देती है, हमेशा ध्यान रखना केमिकल रिएक्शन स्पॉन्टेनियसली होना शुरू होती है और आप केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? So this chemical reaction is called as spontaneous chemical reaction. क्या ये बात समझ में आ गई? अब सर ये जो बैटरी है ये किस प्रकार का डिवाइस है, तो हम बोलेंगे सच रिएक्शंस, सच रिएक्शंस या मैं कहूं process, such reactions and process always takes place, always takes place in electrochemical cell. यानी जब कभी भी आपके सामने ये वाला शब्द आए, Electrochemical cell, जब कभी भी आपके सामने ये वाला शब्द आए आप समझ जाइएगा इसके अंदर कैसी प्रोसेस हो रही होगी, स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन हो रही होगी। स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन का मतलब क्या? केमिकल रिएक्शन अपने आप होने लगेंगी, रिएक्टेंट्स अपने आप रिएक्ट करने लगेंगे, प्रोडक्ट अपने आप बनने लगेगा। और जब कभी भी केमिकल रिएक्शन होती है उससे केमिकल एनर्जी रिलीज होती है, और जब केमिकल एनर्जी रिलीज होती है तो हम क्या करते हैं, उस केमिकल एनर्जी को इन्वर्टर का इस्तेमाल करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर लेते हैं। आपके रिमोट के सेल, भाई आपके रिमोट के सेल जाते हैं, रिमोट का बटन दबाया, चैनल चेंज हो गया, स्पॉन्टेनियस प्रोसेस। आपके घड़ी के सेल, सेल लगाया, घड़ी चालू, मतलब सेल के अंदर स्पॉन्टेनियसली अपने आप कुछ केमिकल रिएक्शंस हो रही है और वो केमिकल रिएक्शंस से निकलने वाली केमिकल एनर्जी को वो सेल, वो सेल इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल घड़ी के टिक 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 चलने में होती है। क्या बात समझ में आ रही मेरा बच्चा लोग? Is there any kind of doubt? Very good. क्या किसी भी तरीके की कोई परेशानी? सिमिलरली हम लोगों को एक और टाइप की केमिकल रिएक्शंस होती हुई नजर आती है जिसे बोला जाता है non spontaneous reaction. Non spontaneous reaction या मैं कहूँ नॉन स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन। अब आप लोग खुद ही यहाँ पर समझ गए होंगे कि यहाँ पर इस प्रकार के प्रोसेस के अंदर केमिकल रिएक्शन अपने आप नहीं होगी। तो यहाँ पर क्या किया जाता है, यहाँ पर आउटर सोर्स से इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई करी जाती है। Electrical energy is given, electrical energy given करेंगे तो क्या होगा, so that chemical reaction takes place, so that chemical reaction takes place, ताकि केमिकल रिएक्शन हो सके, और केमिकल रिएक्शन हो सके ताकि हमें केमिकल एनर्जी मिल सके, so that we can obtain chemical energy. तो what do you mean by non spontaneous reaction? ऐसी केमिकल रिएक्शन जिसके अंदर रिएक्शंस अपने आप स्टार्ट ना हो, एक ऐसी प्रोसेस, एक ऐसा सिस्टम जिसमें केमिकल रिएक्शन खुद ब खुद ना होने लगे। जैसे यहाँ पर रिएक्शन खुद ब खुद हो रही थी, यहाँ पर रिएक्शंस खुद ब खुद नहीं होगी। यहाँ पर रिएक्शंस को कराने के लिए आपको बाहर से करंट देना पड़ेगा। जैसे आप लोगों की पढ़ाई, पढ़ने का मन नहीं होता, लेकिन जब मम्मी पापा के फ्लाइंग चप्पल रिसीव होते हैं या जब एग्जाम का टेंशन सर पे आता है तब पढ़ने बैठते हैं, तो ये नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस हो गई। तो जब तक आप बाहर से करंट सप्लाई नहीं करोगे रिएक्शन शुरू नहीं होगी, जब तक रिएक्शन शुरू नहीं होगी केमिकल एनर्जी नहीं बनेगी। तो ऐसी कंडीशंस जिसमें आप लोगों को इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना हो, that type of reaction is called as non spontaneous redox reaction. हमेशा ध्यान रखना, non spontaneous redox reaction they always takes place, they always takes place, takes place एक डिवाइस होना चाहिए, एक सेल होना चाहिए इन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। कौन से सेल के अंदर? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, यानी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल, जिसके अंदर आपने बचपन में इलेक्ट्रोलाइसिस नाम की प्रोसेस पढ़ी हो। यानी बेसिकली हम लोग ये कौन सी प्रोसेस पढ़ रहे हैं? This process is called as electrolysis process. This is nothing but electrolysis process, जिसमें आप बाहर से करंट या एनर्जी देते हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी देते हो और केमिकल रिएक्शन होकर आपको केमिकल एनर्जी मिलती है। तो ये वाली process non spontaneous redox reaction हमेशा इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर होती है और स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन हमेशा इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर होती है। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल का काम क्या होता है? केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना। वहीं इलेक्ट्रोलाइटिक सेल का काम क्या होता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना। वाइसे वर्सा चलते हैं दोनों एक दूसरे के। क्या ये चीज़ समझ में आ गई आप लोगों को? कोई परेशानी? नाउ सर, हम लोगों के लिए स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन या ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल क्यों इंपॉर्टेंट है? बेटा हमेशा ध्यान रखना, एक बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक यानी सस्ता and environmental friendly, and environmental friendly source है ये ऑफ एनर्जी प्रोडक्शन। यानी जो आपको इलेक्ट्रिकल एनर्जी चाहिए होती है ना, ये बड़ा इकोनॉमिक तरीके से, सस्ते तरीके से और एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाए बिना, एनवायरनमेंट में पॉल्यूशन किए बिना आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी बना सकते हो। तो इसीलिए इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की बहुत डिमांड होती है। तो सर फिर इस सेल का क्या काम? तो बेटा आप लोग देखना, जितने भी मेटलर्जिकल प्रोसेस होती है, जितनी भी मेटलर्जिकल प्रोसेस होती है, यानी एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल, उसके अंदर बहुत सारे इंपॉर्टेंट केमिकल्स जैसे NaOH, Cl2, F2, H2, O2 etcetera, इतने सारे इंपॉर्टेंट केमिकल्स के प्रोडक्शन के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। आप देखो ना, आपने करंट दिया, करंट दिया तो केमिकल रिएक्शन हुई। भाई what is chemical reaction? Reactants का रिएक्ट करना और प्रोडक्ट का बनना। तो ये मेटलर्जिकल प्रोसेस में जो तुमको मेटल मिलते हैं जैसे एल्यूमिनियम, सोडियम, पोटेशियम, ये जो मेटल आपको मिल रहे हैं ये केमिकल रिएक्शन का ही तो नतीजा है। NaOH जो बन रहा है केमिकल रिएक्शन का ही तो नतीजा है। Cl2 जो निकल रहा है केमिकल रिएक्शन का ही तो नतीजा है। हाइड्रोजन जो बन रहा है केमिकल रिएक्शन का ही तो नतीजा है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं आपको यहाँ पर बताऊं लिख के, जैसे मान लो आपने NaCl को पानी के अंदर डिसॉल्व करके इसका इलेक्ट्रोलिसिस कर दिया, तो इलेक्ट्रोलाइसिस कर दिया मतलब आपने इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड करी इन रिएक्टेंट्स को। तो यहाँ पर क्या बनेगा, डेफिनेटली यहाँ पर NaOH बनेगा, यहाँ पर Cl2 नाम की गैस निकलेगी और यहाँ पर H2 नाम की गैस निकलेगी। समझ में आ रही है मेरा बच्चा लोग? कोई परेशानी, कोई दिक्कत? तो ये आपका एग्जाम्पल होता है। यहाँ टू लगा दो तो ये चार हो गए, यहाँ टू लगा दो तो ये बैलेंस हो गया, यहाँ पर टू लगा दो तो ये तुम्हारी रिएक्शन बैलेंस हो गई। तो ये देखो ना, आपने NaOH बनाया, Cl2 बनाया, H2 बनाया, तुम्हारे प्रोडक्ट हो गए ना। तो नॉन स्पॉन्टेनियस रेडॉक्स रिएक्शन बहुत सारे इंपॉर्टेंट केमिकल्स आपको बनाने में मदद करती है। ठीक है sir, spontaneous and non spontaneous reactions हमको बढ़िया तरीके से समझ में आ गई। लेकिन ये पढ़ाया क्यों? इनकी स्टडी ही तो electrochemistry है मेरा बच्चा लोग। What is electrochemistry? Electrochemistry is the branch of chemistry that deals with the study of conversion of chemical energy into electrical energy and electrical energy into chemical energy. This is your electrochemistry. जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि मैं आपको electrochemistry की डेफिनेशन लिखवा सकूं। प्लीज टेक द ठुचुक वाला स्क्रीनशॉट, जल्दी से इसको ठुचुक कर लो प्लीज। गुल, गुलजारी ला लो मेरे प्यारे प्यारे बकूड़ों, मेरे बच्चों, प्लीज इसका स्क्रीनशॉट ले लो। डन। चलिए, तो बेसिकली electrochemistry क्या है? Electrochemistry is the branch of chemistry that deals with the conversion of chemical energy into electrical energy and vice versa. Vice versa मतलब उसका उल्टा। तो लिख लेते हैं what is electrochemistry. So electrochemistry is the branch of chemistry, या कि chemistry की वो शाखा है, is the branch of chemistry that deals with the that deals with the conversion that deals with the conversion of electrical energy electrical energy into chemical energy into chemical energy and vice versa and vice versa. क्या बात समझ में आ गई? This is your electrochemistry. In fact आपके ब्रेन में जो सिग्नल्स जा रहे हैं, जैसे अभी आप पढ़ रहे हो, पढ़ते पढ़ते आपको आम, किसी की याद आ गई बाबू सोना की, तो एकदम आपके ब्रेन में जो सिग्नल्स चले वो भी एक प्रकार की electrochemistry तो है, वो भी एक प्रकार की electrochemistry. जैसे जो बायो वाले बच्चे हैं वो जानते हैं कि ब्रेन में जो सेल्स होते हैं जिसको अपन न्यूरॉन्स बोलते हैं, ब्रेन में जो न्यूरॉन्स नाम के सेल होते हैं वो न्यूरॉन्स नाम के सेल इस तरीके से आपके ब्रेन के अंदर अलाइंड होते हैं, आपकी पूरी बॉडी के अंदर वो अलाइंड होते हैं। लेकिन क्या होता है, हर न्यूरॉन के बीच में एक छोटा सा गैप होता है, हर न्यूरॉन्स के बीच में एक छोटा सा गैप होता है, सिनेप्स जिसको बोलते हैं। सो बेसिकली क्या होता है, जब कभी भी कोई सिग्नल ब्रेन को देना होता है, सिग्नल प्यार का सिग्नल, तो सिग्नल एक न्यूरॉन के हेड से लेकर टेल वाले पोर्शन तक इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में जाता है। लेकिन क्या होता है, यहां से यहां बीच में गैप आ जाने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं हो सकती। भाई इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए कंटिन्यूअस वायर चाहिए, तो तुरंत यहां पर कुछ केमिकल रिएक्शंस होकर इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है, यानी केमिकल फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को केमिकल सिग्नल्स में कन्वर्ट किया जाता है और फिर वो केमिकल यहाँ पर रिलीज होते हैं। उन केमिकल्स को ये नए न्यूरॉन का हेड कैप्चर करता है। फिर यहाँ पर वापस से तुम्हारे केमिकल सिग्नल यानी न्यूरॉन के हेड में यहाँ पर जो इसने सिग्नल्स अभी पकड़े हैं केमिकल के फॉर्म में, तो ये जो तुम्हारे केमिकल, अम, सिग्नल्स हैं ये वापस से कन्वर्ट होते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स में, और फिर ये इलेक्ट्रिसिटी के फॉर्म में यहाँ से यहाँ ट्रेवल करता है। तो पहले फिर यहाँ केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगा, इलेक्ट्रिकल सिग्नल केमिकल में कन्वर्ट होंगे, फिर यहाँ पर केमिकल सिग्नल इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट होंगे, फिर यहाँ से यहाँ ट्रेवल करेंगे। तो तुम्हारी बॉडी में भी electrochemistry चल रही है। सो बेसिकली electrochemistry एक बहुत बड़ा, जिसको बोलना चाहिए, वाइड फील्ड है, और इसके अंदर हमको टिपिकली दो चीज़ों के बारे में बात करनी है। एक इलेक्ट्रिकल को केमिकल में बदलना यानी तुम्हारा Electrochemical Cell, और केमिकल को इलेक्ट्रिकल में बदलना that is your electrolytic cell. चलिए अब थोड़ा आप लोगों को, जिन बच्चों ने class 11th में रेडॉक्स रिएक्शंस ठीक से नहीं पढ़ा है, उनको थोड़ा सा एक चीज़ बता देता हूँ ताकि आपको भी लिंक बन जाए। वैसे मेरे ख्याल से सभी लोगों को छोटी-छोटी बातें तो आती है। Um, that is competitive electron transfer. Competitive, competitive electron transfer. Now what do you mean by competitive electron transfer? एक छोटा सा अपडेट, वैसे तो ये अपडेट आप लोगों के लिए नहीं है। अगर आप किसी 8th, 9th और 10th के बच्चे को जानते हो जो अपना अर्ली फाउंडेशन बनाना चाहता है, जो आप लोगों ने शायद मिस कर दिया होगा, 8th, 9th और 10th का बच्चा जो अपना अर्ली फाउंडेशन बनाना चाहता है jee neet जैसे एग्जाम्स के लिए, NTSE Olympiads के लिए, तो उसके लिए गाइज एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि मैंने अनअकैडमी पर एक, अम, कैटेगरी पर ज्वाइन किया है और वो कैटेगरी सिर्फ 8, 9th और 10th के बच्चों के लिए है, अर्ली फाउंडेशंस के लिए। उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। उन डिजायरेबल बच्चों के साथ, उन नीडी बच्चों के साथ जिनको उस चीज़ की नीड है, ज़रूर शेयर कीजिएगा। बेसिकली क्या किया गया, केमिकल रिएक्शंस कुछ करके देखी गई। जैसे फॉर एग्जांपल लेबोरेटरी में यहाँ पर एक चेंबर के अंदर एक जिंक की रॉड डिप कर दी गई।
एक जिंक की रॉड यहाँ पर डिप कर दी गई और इसको डुबा दिया गया कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के अंदर। कुछ देर बाद क्या देखने को मिलता है, कॉपर सल्फेट का ब्लू कलर धीरे धीरे कम होने लगा, कॉपर सल्फेट का ब्लू कलर धीरे धीरे कम होने लगा और मतलब ये जो कॉपर सल्फेट जो ब्लू कलर का सॉल्यूशन था इसका जो कलर था ये थोड़ा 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 फेड होने लगा, कम होने लगा और जिंक की रॉड के ऊपर कुछ ब्राउन, रेडिश ब्राउन कलर का मेटल जमने लगा। तो लोगों ने बोला भैया ये क्या हुआ? तो जब पता लगाया तो ये देखने को मिला कि जब कभी भी जिंक का केमिकल रिएक्शन आप लोगों ने कॉपर सल्फेट के साथ किया तो जिंक सल्फेट का फॉर्मेशन हो जाता है और कॉपर अलग हो जाता है। यानी जिंक जो कि पहले मेटेलिक फॉर्म में था और कॉपर सल्फेट जो कि एक्वस फॉर्म में था, अब यहाँ पर जिंक एक्वस फॉर्म में आ गया है और कॉपर सॉलिडिफाइड फॉर्म में आ गया है। अगर हम लोग यहाँ पर रेडॉक्स रिएक्शन लगाकर देखें तो जिंक क्योंकि अपने नेटिव फॉर्म में है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर जीरो, कॉपर का जो कि एक्वस फॉर्म में है ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू, यहाँ पर जिंक का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस टू हो गया और कॉपर क्योंकि अपने नेटिव फॉर्म में आ गया इसलिए ऑक्सीडेशन नंबर जीरो हो गया। दैट मीन्स यहाँ पर जिंक ने इलेक्ट्रॉन लूज करके खुद को ऑक्सीडाइज करा और कॉपर ने इलेक्ट्रॉन गेन करके खुद को रिड्यूस करा। क्या ये बात समझ में आ रही है? क्या ये चीज़ क्लियर हो रही है? फिर इन्होंने क्या करा, इस प्रोसेस को उल्टा करके देखा, इस प्रोसेस को उल्टा करके देखा, मतलब यहां पर अब इन्होंने क्या कर दिया, Z N S O four भर दिया और यहां पर आपके कॉपर की रॉड डाल दी। क्या देखने को मिला इस एक्सपेरिमेंट में? नो रिएक्शन, नो रिएक्शन, किसी भी प्रकार की रिएक्शन देखने को नहीं मिली। दैट मीन्स यहां पर एक बात यह पता लग गई कि जिंक ने कॉपर को डिस्प्लेस करा, जिंक ने कॉपर को हटाकर एस ओ फोर के साथ कॉम्प्लेक्स बनाया और कॉपर को बाहर कर दिया। लेकिन जब हमने यहाँ पर यह करने की कोशिश करी कि Z N S O four को कॉपर के साथ रिएक्ट करें तो यहाँ पर आपको क्या लिखा, नो रिएक्शन। ऐसा क्यों हुआ? दैट मीन्स कॉपर में इतनी ताकत नहीं कि वो जिंक को हटा दे। मतलब इससे एक बात ये प्रूफ हो गई कि zinc is more reactive than copper. इससे ये बात प्रूफ हो गई कि आपका जिंक कॉपर से ज्यादा रिएक्टिव है। आई बात समझ में? सिमिलरली एक एक्सपेरिमेंट करके देखा गया, एक कॉपर की रॉड को AgNO3 silver nitrate के कॉम्प्लेक्स में डाल के देखा गया तो क्या देखने को मिला कि कॉपर जब सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करता है तो यहाँ पर C U N O three whole twice यानी कॉपर नाइट्रेट बन जाता है और सिल्वर बाहर हो जाता है। ये जो कॉपर की रॉड है इस पर आपको सिल्वर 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 जमा होता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कॉपर ने सिल्वर को रिप्लेस कर दिया, यानी कॉपर सिल्वर से ज़्यादा रिएक्टिव है। लेकिन जब आपने इसको उल्टा करके देखा, जब आपने यहाँ पर कॉपर नाइट्रेट डाला और जब आपने इसमें सिल्वर की रॉड डाली तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि यहाँ पर no reaction is there, no reaction. मतलब इससे क्या प्रूव हुआ? इससे ये प्रूव हुआ कि copper is more reactive than silver, और हम लोग जानते हैं कि जिंक कॉपर से ज़्यादा रिएक्टिव है, मतलब zinc is ultimately more reactive than silver. तो बेसिकली इस तरीके से कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर वाला मैकेनिज्म इस्तेमाल करके, कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर वाला एक्सपेरिमेंट इस्तेमाल करके एक सीरीज बनाई गई जिसका नाम था इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, जिसको हम फ्यूचर में डिस्कस करेंगे। बेसिकली इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज यही बताती है कि कौन सा एलिमेंट इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है इजीली और कौन सा एलिमेंट इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है। कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर का मतलब ही ये है, मतलब यहाँ पर सीधा सा मतलब ये है कि जिंक कॉपर से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, ज़्यादा जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, वहीं कॉपर जिंक के मुकाबले ज़्यादा जल्दी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है। यही तो रीज़न है, यही तो रीज़न है कि क्योंकि जिंक सिर्फ इलेक्ट्रॉन छोड़ना जानता है और कॉपर इलेक्ट्रॉन ले सकता है, जब ये दोनों आमने सामने होंगे तो कॉपर का काम सिर्फ इलेक्ट्रॉन लेने का होगा और जिंक का काम छोड़ने का होगा। लेकिन यहाँ पर जिंक के पास में इलेक्ट्रॉन है ही नहीं छोड़ने के लिए, क्योंकि वो ऑलरेडी प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, तो वो इलेक्ट्रॉन नहीं छोड़ेगा। कॉपर को इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेंगे तो वो कहाँ से लेगा, तो रिएक्शन नहीं हुई। तो ये कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर है, कौन कॉम्पिटिटिवली लड़ भिड़ के इलेक्ट्रॉन छोड़ता है तो दूसरे को इलेक्ट्रॉन लेना पड़ता है। तो कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर सिस्टम जब समझा गया तो एक सीरीज बनाई गई जो हम लोग आगे डेफिनेटली पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। और उस सीरीज के अंदर ये लिखा गया कि कौन से एलिमेंट, भले ही वो मेटल हो या नॉन मेटल हो, जल्दी इलेक्ट्रॉन छोड़ता है और कौन जल्दी इलेक्ट्रॉन लेता है, उस हिसाब से उनको अरेंज किया गया। और ये कॉम्पिटिटिव इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर सिस्टम आप लोगों को एक सेल बनाने में मदद करता है, that is called as electrochemical cell. तो हेडिंग डालेंगे आप लोग नेक्स्ट इस electrochemical, electrochemical cell. तो अगली चीज जो हमें स्टडी करनी है that is your electrochemical cell, electrochemical cell. अब गाइज हुआ क्या, जब हम लोगों ने ये वाला एक्सपेरिमेंट करके देखा कि आपने एक चेंबर के अंदर कॉपर सल्फेट को एक्वस फॉर्म में रखा और इसमें आप लोगों ने एक जिंक की रॉड डिप करी, तो रिएक्शन किस प्रकार हुई? रिएक्शन ऐसे हुई, Z N plus C U di positive, Z N solid form में, कॉपर एक्वस फॉर्म में, रिएक्शन होकर जेड एन बन गया डाई पॉजिटिव फॉर्म में और ये एक्वस फॉर्म में चला गया और कॉपर चला गया अपने सॉलिड फॉर्म में, ऑक्सीडेशन नंबर 0। इस केमिकल रिएक्शन के दौरान ये देखा गया कि ये केमिकल रिएक्शन एक्सोथर्मिक है। This chemical reaction is exothermic, that means therefore it is producing heat, therefore it is producing heat. ये क्या कर रहा है? ये हीट प्रोड्यूस कर रहा है। लेकिन बेटा हम लोग क्या कर रहे हैं? हम लोग तो electrochemistry पढ़ रहे हैं। हमें एक ऐसे सेल की ज़रूरत है जिसमें ये केमिकल रिएक्शन, अच्छा ये कौन सी रिएक्शन हो रही है? ये केमिकल रिएक्शन हो रही है। तो केमिकल रिएक्शन से क्या हो रहा होगा? केमिकल एनर्जी निकल रही होगी। और ये केमिकल एनर्जी किस टाइप की है? ये केमिकल एनर्जी हीट के टाइप की है। लेकिन हम लोगों का क्या चांस है, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं? हम लोग ये करना चाहते हैं कि हमें कुछ एक ऐसा सेल मिले जिसमें हम इस प्रकार की केमिकल रिएक्शन का इस्तेमाल करके केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलें। लेकिन यहाँ पर तो हीट बन रही है, इसीलिए यहाँ पर सबसे पहले डिसाइड किया गया that in order to, that in order to produce electrical energy, in order to produce electrical energy, there must be a separation, there must be a separation between the metal rod and the salt solution. मतलब यहां पर क्या करना पड़ा कि जो तुम्हारी जिंक की मेटल रॉड है, जो तुम्हारे जिंक की मेटल रॉड है और जो तुम्हारा सॉल्ट का सॉल्यूशन है, इन दोनों के अंदर एक सेपरेशन होना चाहिए। सेपरेशन होगा तो क्या होगा सर? मैं आपको अब धीरे धीरे उसको समझाता हूं और चीज़ को एक्सप्लेन करता हूं। तो सबसे पहला पॉइंट आप लोगों को ये समझ में आना चाहिए कि इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के अंदर हमने सेपरेशन क्यों क्रिएट किया। अब कैसे क्रिएट हुआ इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, सब लोग इसको बड़े आराम से और ध्यान से ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, सबसे पहले एक चेंबर यहाँ ले लिया गया और इस चेंबर को सेपरेट कर दिया एक दूसरे चेंबर से।
ठीक है, इस चेंबर के अंदर हम लोगों ने क्या किया, एक सॉल्यूशन रख दिया, और इस चेंबर के अंदर भी हम लोगों ने क्या किया, एक सॉल्यूशन रख दिया। ठीक है, इस चेंबर के अंदर हम लोगों ने एक इलेक्ट्रोड लगा दिया। इलेक्ट्रोड मतलब आपके मेटल की रॉड, एक इलेक्ट्रोड हमने इसमें लगा दिया और एक इलेक्ट्रोड हमने इसमें लगा दिया। अब हमने ध्यान क्या रखा कि अगर ये वाला इलेक्ट्रोड जिंक है तो ये जिस सॉल्यूशन में डुबाया जाना चाहिए ये सॉल्यूशन इसी जिंक का सॉल्ट होना चाहिए। मतलब जो मेटल आप यहां पर इस्तेमाल कर रहे हो उसी मेटल का सॉल्ट का सॉल्यूशन आपको रखना है। यानी अगर आपने यहां पर जिंक लिया है तो जिंक को आप काय में डुबाओगे, जिंक सल्फेट में। जिंक सल्फेट नहीं हो तो जिंक क्लोराइड ले लो, जिंक नाइट्रेट ले लो, लेकिन सॉल्ट जिंक का ही होना चाहिए। सिमिलरली यहाँ पर आपने जो कॉपर नामक प्राणी लिया है, यानी यहाँ पर जो सेकेंड इलेक्ट्रोड है वो आपने कौन सा ले लिया, कॉपर। तो अब आप लोग रूल के हिसाब से समझ ही गए होंगे यहाँ पर क्या होना चाहिए, यहाँ पर कॉपर सल्फेट का एक्वस सॉल्यूशन होना चाहिए। क्या ये बात समझ में आ गई? Now as per the chemical reaction जो कि हो रही थी, जो कि घट रही है, जिंक इलेक्ट्रॉन छोड़कर प्लस टू चार्ज ऑक्यूपाई करके खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है। मतलब हो ना हो ये वाले चेंबर में ऑक्सीडेशन नामक प्रोसेस घट रही होगी, जिंक के द्वारा इलेक्ट्रॉन छोड़े जा रहे होंगे। और दूसरी जो हम लोगों ने प्रोसेस देखी उसमें कॉपर ऑलरेडी प्लस टू फॉर्म में है और वो जिंक से छोड़े जाने वाले ये दो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके खुद को रिड्यूस कर रहा है। मतलब कॉपर के द्वारा रिडक्शन होना चाहिए, तो सेकेंड हाफ बन जाता है आपका रिडक्शन चेंबर, और we can say reduction half, oxidation half and reduction half. क्या ये चीज क्लियर हो गई ना? बड़े आराम से एक चीज नोट करी जाए, जब हमने हमारे इस जिंक के इलेक्ट्रोड को एक वायर से कनेक्ट किया, इस जिंक के इलेक्ट्रोड को हमने एक वायर से अटैच करा, यहाँ पर एक एम मीटर लगा दिया या वोल्ट मीटर, अलग-अलग किताबों में अलग-अलग नाम है। बेसिकली आपको एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट लगाना है जो करंट के फ्लो को बता सके। यहाँ पर अपन एक की लगा देते हैं ताकि जब आप इसको कनेक्ट करें तभी आपको फ्लो होता हुआ नजर आए। और ये मैंने इसको इससे कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ये हम लोगों ने यहाँ पर इसको कनेक्ट कर दिया।
अब क्या करा, अभी भी प्रोसेस चालू नहीं होगी। इस प्रोसेस को चालू करने के लिए हमें अभी भी यहाँ पर एक चीज़ की ज़रूरत है, and that is a salt bridge. एक ब्रिज जिसको बोला गया salt bridge, जो कि इस तरीके से इन दोनों सॉल्यूशंस को कनेक्ट करता है। ये एक salt bridge है जिसने इन दोनों चेम्बर्स के लिक्विड को आपस में कनेक्ट किया। इसको क्या बोला गया? Salt bridge. जैसे ही आप की जोड़ोगे, जैसे ही आप की जोड़ोगे, आपको देखने को मिलेगा कि इस जिंक के द्वारा इलेक्ट्रॉन्स रिलीज किए जा रहे हैं। आपको क्या देखने को मिलेगा कि इस जिंक के द्वारा तेजी से इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है और इलेक्ट्रॉन्स छोड़े जा रहे हैं। इनफैक्ट जो इलेक्ट्रॉन्स छोड़े जा रहे हैं, इनफैक्ट जो इलेक्ट्रॉन्स छोड़े जा रहे हैं वो इस वायर के थ्रू, इलेक्ट्रॉन्स इस वायर के थ्रू जिंक से कॉपर की तरफ ट्रेवल कर रहे हैं। जैसे ही मैंने इसको जोड़ा, जैसे ही मैंने इसको जोड़ दिया, तो मैंने क्या देखा कि मेरे जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो तेज़ी से किसकी तरफ बढ़ रहे हैं, वो तेज़ी से इस कॉपर इलेक्ट्रोड की तरफ बढ़ रहे हैं। इनफैक्ट कॉपर इलेक्ट्रोड को भी पार करके वो कहाँ जा रहे हैं, वो इस कॉपर डाई पॉजिटिव के मिक्सचर में जा रहे हैं। इससे क्या होगा भाई, कॉपर ऑलरेडी यहाँ पर डाई पॉजिटिव फॉर्म में है, तो जिंक से आने वाले इलेक्ट्रॉन्स को ये एक्सेप्ट करके सॉलिडिफाई हो जाएगा। तो धीरे धीरे आपको यहाँ पर कॉपर डिपॉजिट होता हुआ भी नजर आएगा। आपको इसी के इलेक्ट्रोड पर धीरे धीरे आपको कॉपर डिपॉजिट होता हुआ नजर आएगा। यानी क्या होगा, स्लोली कॉपर का जो इलेक्ट्रोड है, स्लोली कॉपर का जो इलेक्ट्रोड है विल गेट थिक, या I will say will get thicker and thicker. धीरे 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 ये मोटा होता जाएगा। क्यों? क्योंकि जितने भी सॉल्यूशन के अंदर कॉपर डाई पॉजिटिव है वो सब ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते चलेंगे, एक्सेप्ट करते चलेंगे और सॉलिडिफाई होकर यहाँ पर कॉपर की प्लेट पर जमते चलेंगे। और वहीं पर आप देखोगे कि धीरे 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 धीमे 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 आपका ये जो जिंक का रॉड है ये पतला होता जाएगा। जिंक का जो रॉड है it will get thinner and thinner. आप लोग जानते हैं क्यों? क्योंकि लगातार इसमें से इलेक्ट्रॉन ऊपर की ओर जा रहे हैं। तो ये क्या हो गया तुम्हारा फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो कहाँ हो रहा है, तो स्टार बना के अपन लिखेंगे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन कहाँ होगा, flow of electron will be zinc to copper.
यानी कि आपके इधर से इधर। अब एक बात बताओ मुझे कि जहां पर ऑक्सीडेशन होता है, जहां पर ऑक्सीडेशन होता है उस इलेक्ट्रोड को क्या बोलते हैं? उसके लिए आप एक ट्रिक याद रखना, उस ट्रिक को मैं हमेशा याद रखता हूं, आओ क्रिस्टियानो रोनाल्डो, आओ क्रिस्टियानो रोनाल्डो। मतलब जो एनोड होगा उस पर हमेशा ऑक्सीडेशन होगा और जो कैथोड होगा उस पर हमेशा रिडक्शन होगा। तो अपनी ट्रिक क्या है? आओ क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो ये ऑक्सीडेशन हाफ है। आप खुद देख भी रहे हो कि जिंक के द्वारा इलेक्ट्रॉन छोड़े जा रहे हैं, मतलब जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो डेफिनेटली आप इस जिंक को नाम देंगे एनोड, और कैथोड के द्वारा इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किए जा रहे हैं क्योंकि कैथोड पे कॉपर का रिडक्शन हो रहा है। तो जहां पर रिडक्शन हो सके वो आपका कैथोड, और जहां पर आपका ऑक्सीडेशन हो सके वो आपका एनोड। आप इस ट्रिक को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इनको कैथोड एनोड नाम दे दिया। नाउ अगर आपसे अब कोई पूछे कि भाई फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन कहां से कहां हो रहा है, तो आप बोलेंगे flow of electron is taking place from anode to cathode. Flow of electron कहां से कहां हो रहा है? कैथोड से एनोड। अच्छा, अब आप एक बात और ऑब्जर्व करो कि जिंक के द्वारा जो इलेक्ट्रॉन छोड़े गए वो तो इस वायर के थ्रू, वो तो इस वायर के थ्रू ऐसे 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 मुड़ के कैथोड तक आ गए। जेड एन डाई पॉजिटिव का भी कुछ करना पड़ेगा। तो आपको यहां पर देखने को मिलेगा कि तेजी से तेजी से Z N di positive ions यहां पर इकट्ठा होना शुरू हो रहे हैं। मतलब आपको एक गड़बड़ होती हुई नजर आ रही है कि जिंक के द्वारा इलेक्ट्रॉन जैसे ही कैथोड की तरफ भेजे गए, जिंक का मेटल टूट गया, और जिंक का ये रॉड टूटते ही उसके इलेक्ट्रॉन तो इस तरफ आ गए वायर के थ्रू। लेकिन इसका क्या होगा भाई, ये तो सॉल्यूशन में घुल गया। अब सॉल्यूशन में जैसे जैसे जेड एन डाई पॉजिटिव बढ़ते जाएंगे, ऑक्सीडेशन हाफ में पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जाएगा, ऑक्सीडेशन हाफ में पॉजिटिव चार्ज बढ़ता जाएगा। क्या ये बात समझ में आ गई? कोई परेशानी ना? जरा सा अपन रिडक्शन हाफ की तरफ आते हैं। अब रिडक्शन हाफ में क्या हो रहा है? रिडक्शन हाफ में जितना भी सी यू एस ओ फोर है ये टूटता जा रहा है, C U di positive and S O four negative में ये टूटता जा रहा है।
जितना भी सी you die positive है, ये जितना भी आपका सी you die positive है वो इन दो इलेक्ट्रॉन्स को जो जिंक की तरफ से आ रहे हैं एक्सेप्ट करके खुद तो कॉपर मेटल बन जाता है और ये यहाँ पर जमा होने लग गया। लेकिन बेटा SO4 का क्या होगा, मतलब यहाँ पर आप देखेंगे कि तेजी से इस सॉल्यूशन के अंदर SO4 di negative की मात्रा बढ़ती जा रही है, तेजी से SO4 di negative की मात्रा बढ़ती जा रही है। मतलब लफड़ा समझ में आ गया आप लोगों को, कोई परेशानी? और जैसे ये सेल काम करना चालू करेगा, हम लोग जानते हैं कि flow of current is opposite to the flow of electron. तो फ्लो ऑफ करंट आपको कहां से कहां देखने को मिलेगा? आपको फ्लो ऑफ करंट कैथोड से, कैथोड से एनोड की ओर होता हुआ दिखाई देगा। मतलब जो करंट रहेगा, current will flow like this, current will flow like this. इसीलिए आप देखो आपको रीडिंग इस तरफ झुकी हुई दिख रही है ये। So this is the flow of current. तो करंट बनना चालू हो गया, फ्लो होना स्टार्ट हो गया। तो अब आपको समझ में आया कि हमने दो चेंबर क्यों सेपरेट करे। जब तक दो चेंबर सेपरेट नहीं करोगे, वायर के थ्रू इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं होंगे। और इलेक्ट्रिसिटी में हमने हमेशा पढ़ा है व्हाट इज इलेक्ट्रिसिटी या what is current, flow of electron. तो जब तक इलेक्ट्रॉन फ्लो नहीं कराओगे करंट कहाँ से बनेगा? तो हमने दो चेंबर, अ, चेंबर सेपरेट कर दिए ताकि आपका करंट का फ्लो स्टार्ट हो जाए। क्या ये चीज़ क्लियर हो गई? अब आपको बस एक ही चीज़ बतानी है कि सर अगर मैं अच्छा फिजिक्स का स्टूडेंट हूँ तो आपका सेल अभी वर्क नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी सर्किट कंप्लीट नहीं हुआ है, सर्किट कंप्लीट नहीं हुआ है। इलेक्ट्रॉन का फ्लो तो बता दिया, ये आयंस का फ्लो का क्या होगा? इस चेंबर में जिंक डाई पॉजिटिव इकट्ठा हो रहा है, इस चेंबर में सल्फेट के नेगेटिव आयंस इकट्ठे हो रहे हैं। तो एक चेंबर धीरे धीरे पॉजिटिव होता जा रहा है, एक चेंबर नेगेटिव होता जा रहा है। तो ना तो आपने इनके आयंस का फ्लो बनाया, ना तो आपने इनकी न्यूट्रलिटी मेंटेन करी, तो आप कैसे बोल सकते हो कि ये सेल काम करेगा? तो ये चीज करेगा आपका salt bridge. ये फंक्शन कौन परफॉर्म करेगा? आपका salt bridge. तो salt bridge क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूं, बट पहले जरा इसका स्क्रीनशॉट ले लो, और ताकि flow of anode, flow of electron, flow of current और ये केमिकल रिएक्शन आप नोट कर लो। अच्छा, धीरे धीरे क्या होगा? धीरे धीरे ये एनोड पतला होता जाएगा और एक टाइम पीरियड के बाद एनोड आयंस छोड़ने की और इलेक्ट्रॉन छोड़ने की ताकत नहीं रखेगा और सेल आपका डिकम्पोज हो जाएगा, सेल आपका खत्म हो जाएगा। इसीलिए ये सेल हमेशा चालू नहीं रहते।
ठीक है, क्या आप लोगों ने ये नोट कर लिया मेरे प्यारे प्यारे बच्चा लोग? क्या ये आप लोगों ने इस तरीके से नोट कर लिया? पक्की बात, ग्रेट। तो ये बातें इंपॉर्टेंट है, ये बातें बहुत ज़रूरी हैं, इनको आपको याद रखना ही पड़ेगा, तभी मज़ा आएगा। नाउ बेसिकली यहाँ पर आपने देखा कि आपके पास में एक salt bridge नामक चीज़ भी है। You have a salt bridge. Now what is salt bridge? Salt bridge का काम क्या है? देखो, salt bridge सबसे पहले is made up of, is made up of इधर KCl और K2SO4 और NH4 whole twice SO4 etcetera. मतलब ऐसी सॉल्ट जो कि, अम, रिप्लेसेबल ना हो। एक्चुअली क्या होता है, आप लोगों ने क्लास टेंथ में एक मेटल की, जिसको बोलना चाहिए रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी होगी। मेटल की आप लोगों ने रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ी होगी। क्या होती है रिएक्टिविटी सीरीज? ये बताती है कि कौन सा मेटल ज़्यादा रिएक्टिव है। तो हमने देखा कि potassium is the most reactive metal. Potassium दुनिया का सबसे ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है। इस वजह से हम लोगों ने यहाँ पर salt bridge बनाने के लिए या तो पोटेशियम का इस्तेमाल किया या अमोनियम का इस्तेमाल किया, जो कि एक बहुत वीक सॉल्ट है, लीस्ट रिएक्टिव सॉल्ट है। तो हम लोगों ने ऐसा क्यों किया? हम लोग ने salt bridge बनाने के लिए इस केमिकल का इस्तेमाल क्यों किया? तो salt bridge बनाने के लिए इस केमिकल का हमने इस्तेमाल इसलिए किया because it do not participate in reaction, it do not participate in any reaction, in any reaction with either cathode, with either cathode और एनोड। नहीं तो पता चला, नहीं तो पता चला कि अगर आपने यहाँ पर एक ऐसा सॉल्ट ले लिया जो कि Fe SO4 है, तो रिएक्टिविटी सीरीज के हिसाब से zinc is more reactive than iron. तो जिंक क्या करेगा, इधर कॉपर के साथ रिएक्शन करने की बजाय ये salt bridge में फंसे हुए FeSO4 के साथ ही रिएक्शन करके ZnSO4 बना लेगा, तो आपका सेल वर्क नहीं करेगा। इसलिए हम लोग चाहते हैं कि आपके salt bridge के अंदर ऐसे सॉल्ट भरे पड़े हों, ऐसे केमिकल हों जो कि नॉन रिएक्टिव हो, या ऐसे हो जिनके साथ में बाकी मेटल चाह के भी रिएक्शन नहीं कर सकते। ठीक है, अच्छा, और ये जो salt bridge बनता है it is made up of gelatin और अगार अगार सॉल्यूशन, मतलब इसको आपको जेली लाइक रखना है।
ये किस फॉर्म में होना चाहिए? ये जेलीज के फॉर्म में होना चाहिए, ये जेली के फॉर्म में होना चाहिए, यानी बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा होना चाहिए। अब क्या होगा, तो अब देखो आप यहां पर salt bridge क्या करेगा, salt bridge यहां से तेजी से Zn di positive का अपटेक चालू कर देगा। ये क्या करेगा, यहां से तेजी से Zn di positive का अपटेक चालू कर देगा और यहां से ये तेजी से SO4 negative का अपटेक चालू कर देगा और इनको रिएक्ट कराना चालू कर देगा अपने अंदर। ये दोनों यहां से Zn चलेगा, यहां से SO4 चलेगा और यहां पर मिलके ZnSO4, ZnSO4, ZnSO4 बनना चालू कर देंगे। भाई रिएक्शन क्या थी तुम्हारी, Zn plus CuSO4 से ZnSO4 बनना चाहिए ना, तो ये कहाँ बनेगा, ये कहाँ बनेगा, ये यहां बनेगा। तो बेसिकली आपका जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो है ये तो आपको नजर आ रहा है, तो आधा सर्किट तो कंप्लीट हो गया, लेकिन बचा हुआ सर्किट यानी आयंस का फ्लो salt bridge चालू करा के आयंस के फ्लो को salt bridge शुरू करके आपके पूरे सेल को कंप्लीट करेगा। मतलब इलेक्ट्रॉन भी फ्लो हो रहा है, आयंस भी फ्लो हो रहे हैं, electron flow ion flow, electron flow ion flow, electron flow ion flow, electron flow ion flow. तो अब आपका सर्किट कंप्लीट हो गया। तो salt bridge का सेकेंड इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या होता है, by uptaking, by uptaking Zn di positive from oxidation half. बेटा OH मतलब, OH मतलब oxidation half and RH मतलब रिडक्शन हाफ, प्लीज इस बात का ध्यान रखना। And SO4 di negative from reduction half, it completes the circuit. ये सर्किट को कंप्लीट करने का काम करता है। तीसरा आप देखो, अगर सर्किट ये salt bridge नहीं होता तो यहां पर तेजी से Zn di positive इकट्ठे होने शुरू हो गए थे, मतलब टेक्निकली यहां पर पॉजिटिव चार्ज बढ़ने लग गया था और यहां पर तेजी से नेगेटिव चार्ज बढ़ने लग गया था। ऐसी कंडीशन में इलेक्ट्रॉन्स फ्लो नहीं करेंगे, जब तक नीचे का मामला न्यूट्रल नहीं होगा तब तक मज़ा नहीं आएगा। आप खुद सोचो ना, ZnSO4 में अगर Zn di positive की मात्रा बढ़ने लगे तो जिंक अपने आप ही इलेक्ट्रॉन्स छोड़ना और Zn di positive बनाना बंद कर देगा। यहाँ पर अगर नेगेटिव मात्रा बढ़ने लगे तो यहाँ पर कॉपर अपने आप ही फॉर्मेशन रुक जाएगा। तो आपको यहाँ पर इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करनी है। तो salt bridge क्या करता है, it maintains the electrical neutrality, it maintains the electrical neutrality and therefore maintains the flow of current, and therefore maintains the flow of current, maintains the flow of current. और यही रीज़न है कि आपके salt bridge की वजह से करंट फ्लो होता रहता है। जल्दी से इसको नोट कर लो, इसको ज़रा नोट करो so that we can move. चलो फटाफट नोट करो बच्चा लोग, चलो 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 नोट करो। मेरे को एक पॉइंट और लिखना है salt bridge के बारे में, सिर्फ एक पॉइंट। तो आप फर्स्ट वाला पॉइंट जल्दी से नोट कर लो, फर्स्ट वाला पॉइंट जल्दी से नोट कर लो ताकि इसको मैं रब कर दूं, है ना, और आपको चौथा वाला पॉइंट लिखा दूं, ठीक है। फटाफट नोट करो। चलो चौथा वाला पॉइंट लिखेंगे। चौथा वाला पॉइंट क्या है? बेसिकली चौथा वाला पॉइंट तीसरे और दूसरे का मिक्सचर है। बेसिकली क्या होता है, ये देखा गया कि for a very smooth, for a very smooth flow of current, flow of current, there should be, there should be good mobility, there should be good mobility, good mobility of ions, good mobility of ions, which is maintained by salt bridge, which is maintained, which is maintained by salt bridge. Basically क्या होता है, आप खुद सोचो कि अगर यहाँ पर SO4 की मात्रा बढ़ जाए, इस salt bridge के अंदर SO4 की मात्रा बढ़ जाए और Zn की मात्रा कम हो जाए, तो क्या इक्वल और बढ़िया फ्लो हो पाएगा? नहीं। जितने SO4 हैं उतने Zn की आवश्यकता है, जितने SO4 हैं उतने Zn की आवश्यकता है। इसी वजह से हमेशा ध्यान रखना कि इक्वल नंबर ऑफ कैटायन और इक्वल नंबर ऑफ एनायन होंगे और ये जितना इजीली फ्लो करेंगे उतना इजीली करंट फ्लो करेगा। तो ये काम भी salt bridge करता है कि मोबिलिटी ऑफ आयंस को मेंटेन करके रखता है। सीधी सी भाषा में आप क्या लिखोगे, it maintains the mobility of both the ions, ठीक है, it maintains the flow of ions. अच्छा एक बात और बता दूं भाई, सॉल्ट है, करंट पास हो रहा है, तो जैसे यहाँ से जेड एन डाई पॉजिटिव आ रहा है, तो आपके मन में एक सवाल आना चाहिए ना, क्या सर खींचेगा कैसे, क्या सक्शन पंप है, क्या ये सक करेगा ना। जैसे मान लो तुम्हारे पास यहाँ पर के टू एस ओ फोर है salt bridge में, तो के टू एस ओ फोर का जो एस ओ फोर है वो इसके जेड एन को फक से ऊपर खींच लेगा, सक कर लेगा, और इसका जो के टू है वो यहाँ से SO4 को खींच लेगा, समझ रहे हो? मतलब क्या होगा, जैसे मान लो तुम्हारा salt bridge किससे बना है, K2SO4 से, तो salt bridge का जो K2SO4 है इसका SO4 इस तरफ भागेगा ताकि जिंक को खींच सके, और इसका पोटेशियम इधर भागेगा ताकि SO4 को खींच सके, तभी तो ये मोबिलिटी को मेंटेन करेगा, समझ रहे हो? तभी ये मोबिलिटी को मेंटेन करेगा। तो मोबिलिटी को मेंटेन करने में भी salt bridge का बहुत बड़ा हाथ होता है। क्या ये बात मेरा प्यारा प्यारा बच्चा लोगों को अच्छे तरीके से क्लियर हो गई? Is there any kind of दिक्कत? चलो इसको जल्दी से नोट कर लो। अब एक और ज़रूरी बात मैं आपको बता देता हूँ, फटाफट से बता देता हूँ, ठीक है? चलो नोट करो। देखो अब एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूँ, salt bridge तक का मामला समझ में आ गया। अब एक बात ध्यान रख लो जो हमेशा न्यूमेरिकल्स वगैरह के अंदर आपको आ सकती है, और वो बात क्या है कि ये जो तुम्हारा सेल है इसको also called as, this cell is also called as galvanic cell. एक साइंटिस्ट थे गैल्वेना कुछ करके, तो उनको ट्रिब्यूट देने के लिए इसका नाम galvanic cell रख दिया, क्योंकि उन्होंने सेल के अंदर बहुत काम किया था। एक और नाम था अलेक्जेंडर वोल्टेक, तो उन्होंने भी इस पर खूब काम किया था, इसलिए इसको voltaic cell भी बोला जाता है। And it is also called as Daniell cell, Daniell cell भी बोला जाता है। डेनियल सेल में एक बात रहती है, हमेशा ध्यान रखना कि यही वाली प्रोसेस होती है, जिंक और कॉपर वाली, आप कुछ और इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब आपने यहाँ पर एनोड पे जिंक लेना है, कैथोड पे कॉपर लेना है, यहाँ पर कॉपर सल्फेट, यहाँ पर जिंक सल्फेट लेना है, तो डेनियल सेल। लेकिन वोल्टेक और galvanic cell में आप यहाँ पर अमेंडमेंट कर सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया था ना, सिल्वर नाइट्रेट भी ले सकते हो। तो आप चाहो तो यहाँ पर कॉपर ले लो, यहाँ पर कॉपर सल्फेट ले लो, यहाँ पर सिल्वर ले लो, यहाँ पर सिल्वर नाइट्रेट ले लो, तो भी सेल बन जाएगा। तो it is also called as galvanic cell and voltaic cell. अब हमेशा ध्यान रखना, इस सेल के द्वारा जो पोटेंशियल बनाया जाता है, इस सेल के द्वारा जो पोटेंशियल बनाया जाता है, potential by electrochemical cell, electrochemical cell is always equal to 1.1 volts. In cells के द्वारा अभी जो आप लोगों को पोटेंशियल जनरेट होता हुआ दिख रहा है, जो करंट फ्लो हो रहा है, यहाँ पर जो आपको रीडिंग मिलेगी, ये जो आपको यहाँ पर रीडिंग मिल रही है वो कितनी मिल रही है, 1.1 वोल्ट की, ठीक है। अब एक बात ध्यान रखना, अगर मैं इस सेल में बाहर से करंट सप्लाई करना चालू कर दूं, मैं क्या करूं, इस सेल में बाहर से पोटेंशियल सप्लाई करना चालू कर दूं, मतलब मैं इस कैथोड को और इस एनोड को एक एक्सटर्नल पोटेंशियल से जोड़ दूं इस तरीके से, ठीक है, आप डायग्राम में अभी कुछ चेंज मत करो, आप बस समझ लो कि हमने एक एक्सटर्नल पोटेंशियल जोड़ दिया। तो अगर तुम जो एक्सटर्नल पोटेंशियल लगा रहे हो, अगर वो अभी भी 1.1 वोल्ट से छोटा है, अगर आप एक्सटर्नल पोटेंशियल 1.1 वोल्ट से अगर ये छोटा है, तो अभी भी क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का फ्लो आपको कहां से कहां देखने को मिलेगा, एनोड से कैथोड। करंट का फ्लो कहां से कहां देखने को मिलेगा, कैथोड से एनोड। लेकिन अगर आपने एक्सटर्नल पोटेंशियल को इतना बढ़ा दिया, इतना बढ़ा दिया कि वो 1.1 वोल्ट को क्रॉस करके ऊपर चला गया, या एक्सटर्नल पोटेंशियल 1.1 वोल्ट के बराबर आ गया, तो यहां पर क्या होगा, सेल विल स्टॉप वर्किंग। ना तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो देखने को मिलेगा, ना तो करंट का फ्लो देखने को मिलेगा। मतलब अगर आपने सेल में बाहर से कीड़ा करा, अगर ये सेल ऐसा बना हुआ है तो डेफिनेटली इतना पोटेंशियल आपको मिलता रहेगा, लेकिन अगर आपने बाहर से एक्सटर्नल पोटेंशियल इतना ही लगा दिया तो इसके पोटेंशियल को जो बाहर से पोटेंशियल आ रहा है वो कैंसिल कर देगा और सेल अब रुक जाएगा। लेकिन अगर आपने एक्सटर्नल पोटेंशियल को 1.1 वोल्ट से बढ़ा दिया, जैसे 1.3 कर दिया, 1.2 कर दिया, 2 कर दिया, तो फिर क्या होगा, अब यहां पर सेल रिवर्स हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन का फ्लो बदल जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन भागने लगेंगे कैथोड से एनोड की तरफ, और जो तुम्हारा करंट है, जो तुम्हारा करंट है वो भागने लगेगा एनोड से कैथोड की तरफ। अब एक बात बताओ, एक्सटर्नल पोटेंशियल मतलब आप बाहर से इलेक्ट्रिसिटी लगा रहे हो, और जब कभी भी बाहर से इलेक्ट्रिसिटी लगाई जाती है और सेल फंक्शन करना चालू करता है तो ऐसे सेल को इलेक्ट्रोलाइटिक सेल बोलते हैं। तो ये कन्वर्ट हो जाएगा इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के अंदर, मतलब ये बिहेव करने लगेगा इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की तरह। मतलब जब कभी भी आपके सेल का पोटेंशियल कम हो और एक्सटर्नल पोटेंशियल ज़्यादा हो, वो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है। और जब एक्सटर्नल पोटेंशियल कम हो और आपके सेल का पोटेंशियल ज़्यादा हो, वो Electrochemical Cell है। और जब एक्सटर्नल और सेल का पोटेंशियल बराबर हो तो ये कुछ नहीं है, तो फिर ये वर्क नहीं करेगा, फिर ये सेल किसी भी प्रकार के काम का नहीं होगा। क्या ये बात समझ में आ गई? मैं ये डायग्राम अब रब करूंगा और एक बात आपको बताऊंगा।
मैं लिख के इसको एक्सप्लेन कर देता हूं कि अभी तक आप लोगों का अगर एक्सटर्नल पोटेंशियल 1.1 वोल्ट से छोटा है तो यहां पर इलेक्ट्रॉन एनोड से कैथोड फ्लो करेंगे, मतलब यहां पर तुम्हारा जिंक कॉपर डाई पॉजिटिव से रिएक्ट करके Zn डाई पॉजिटिव बनाएगा और कॉपर बनाएगा। मतलब इलेक्ट्रॉन जिंक के द्वारा लूज किए जाएंगे और कॉपर के द्वारा एक्सेप्ट किए जाएंगे। लेकिन अगर ये तीसरा वाला केस आ गया तो यहां पर मामला उल्टा हो जाएगा। अब यहां पर तुम्हारा कॉपर इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा और जिंक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा, ये इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा। अब आपके मन में सवाल आएगा, सर आपने तो अभी अभी बोला था कि कॉपर जिंक से कम रिएक्टिव है, तो बेटा कॉपर जिंक से कम रिएक्टिव है तभी तो अपने आप रिएक्शन नहीं कर रहा, लेकिन जब आप उसको एक्सटर्नल पोटेंशियल दे दोगे, जब आप एक्सटर्नल बाहर से जब आप सपोर्ट दे दोगे, तब तो फिर वो पावर में आ जाएगा ना। तो यहां पर being less reactive than zinc, ऐसा लिखना चाहिए copper being less reactive than zinc loses electrons, loses electron easily because of the support of external potential. External potential की वजह से ये चीज देखने को आपको मिल रही है। तो अब इलेक्ट्रॉन का फ्लो क्या हो गया, उल्टा हो गया। कॉपर आपने कहां लगाया था, कैथोड पर, और जिंक कहां लगाया था आपने, एनोड पर। तो इलेक्ट्रॉन कैथोड से निकलकर एनोड पर चले गए और करंट का फ्लो अपोजिट हो गया, करंट का फ्लो एनोड से कैथोड हो गया। तो बच्चा लोग ये इस चैप्टर का इंट्रोडक्टरी पॉइंट था, आज इंट्रोडक्शन करा। अब कल की क्लास में हम हमारे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को और आगे बढ़ाएंगे और कल हम सीखेंगे कि ये electrode potential क्या होता है, oxidation electrode potential, reduction electrode potential, एक इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का अगर आपको ईएमएफ इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या एक सेल का पोटेंशियल पता लगाना है, जैसे हमने यहाँ पर सेल का पोटेंशियल 1.1 वोल्ट लिखा ना, तो ये कहाँ से आया, इसका कुछ तरीका होगा तो वो सीखेंगे, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड सीखेंगे और फिर कुछ न्यूमेरिकल्स करके देखेंगे। चैप्टर इजी है, एनसीईआरटी को अब पढ़ना, अब एनसीईआरटी को जहां तक मैंने पढ़ा दिया यहाँ तक पढ़ना, आई थिंक शुरू के एक या दो पेज ही मैंने पढ़ाए हैं, ज़्यादा नहीं पढ़ाया है, लेकिन एक्सप्लेनेशन डिटेल में किया ताकि आपको हर चीज़ इम्बाइब हो जाए। अब जैसा मैंने पढ़ाया, एक तो वैसा शॉर्ट नोट्स के फॉर्म में लिख लो और एक बार एनसीईआरटी खोल के देख लो या कोई भी अच्छे लेवल की किताब खोल के देख लो, आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं। दैट्स ऑल फॉर टुडे मेरा बच्चा लोग, bye bye and have a great day लाडलो।